नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका आज के मुख्य समाचारों में। दोस्तों, यहाँ पर आपको देखने को मिलेंगी सुबह से लेकर शाम तक की तमाम बड़ी खबरें मुख्य समाचार ब्रेकिंग न्यूज अपडेट्स के रूप में। तो दोस्तों, आप सभी लोगों से रिक्वेस्ट है इस वीडियो को ज्यादा से ज्यादा लाइक और शेयर करें। तो दोस्तों, सीधे चलते हैं आज की पहली बड़ी खबर की ओर। किसान आंदोलन, किसानों का बड़ा ऐलान, आठ तारीख को भारत रहेगा बंद, नहीं हटेंगे पीछे। जी हाँ दोस्तों, अपनी मांगों को लेकर बीते नौ दिनों से दिल्ली बॉर्डर पर बैठे पंजाब और हरियाणा के किसानों ने भारत बंद का ऐलान कर दिया है। आंदोलनरत किसानों ने कहा कि कल हमने सरकार को साफ कह दिया था कि कृषि कानूनों को वापस लिया जाए और नए कानून बनाए जाएं। शुक्रवार को किसान नेता राकेश टिकैत ने कहा कि तीनों कृषि कानूनों के विरोध में 10 दिसंबर को एक दिवसीय भारत बंद का आह्वान किया गया है। संयुक्त किसान मोर्चा के हरिंदर सिंह लखोवाल ने कहा कि 5 दिसंबर की बैठक में अगर सरकार हमारी बातें नहीं मानती है तो हम 8 दिसंबर को भारत बंद करेंगे। लाखोवाल ने कहा कि देश भर का किसान दिल्ली आने को तैयार है। उन्होंने कहा कि पंजाब के सभी किसानों के साथ देश भर के किसानों की मीटिंग हुई है, जिसमें यह तय किया गया है कि अगर हमारी मांगें नहीं मानी गई तो भारत बंद करेंगे। उन्होंने कहा कि हम इस कानून को वापस कराकर ही धरना खत्म करेंगे। इसके बाद दोस्तों अगली बड़ी खबर, फ्रांस में मुस्लिम कट्टरपंथियों पर सख्ती, छिहत्तर मस्जिदों पर लग सकता है ताला, छियासठ हुए डिपोर्ट। जी हां दोस्तों, फ्रांस में आतंकी हमलों के बाद से ही सरकार ने मुस्लिम कट्टरपंथियों के खिलाफ कार्यवाही तेज कर दी है। फ्रांस के होम मिनिस्टर गेराल्ड डेरमेनियम ने स्पष्ट कहा है कि मस्जिदों की जांच की जा रही है और कट्टरपंथ को बढ़ावा देने वाले संगठनों पर प्रतिबंध लगाया जा रहा है। उन्होंने कहा कि जिन मस्जिदों के खिलाफ भी सबूत पाए गए उन पर ताला लगना तय है। सरकार को जांच में पता चला है कि देश में कुछ जगहों से कट्टरता और अलगाववाद को बढ़ावा दिया जा रहा है और इनके खिलाफ कड़े कदम उठाए जाएंगे। गेराल्ड डेरमेनियम ने कहा कि कुछ मस्जिदों को बंद किया जा सकता है क्योंकि ये आतंकवाद को बढ़ावा दे रही है। इससे देश में अलगाववाद बढ़ रहा है। पेरिस के एक उपनगरीय इलाके की मस्जिद को पहले ही छह महीने के लिए बंद किया जा चुका है। अक्टूबर में हिस्ट्री टीचर सैमुअल पेंटी की हत्या करने वाले आतंकी इसी मस्जिद से जुड़ा था। वो मूल रूप से चेचेन्या का रहने वाला था और गैरकानूनी तौर पर फ्रांस में रह रहा था। दोस्तों, आपकी जानकारी के लिए बता दें, फ्रांस में अक्टूबर में एक हिस्ट्री टीचर का सिर काटकर हत्या कर दी गई थी। उसके बाद नीस शहर में एक कट्टरपंथी ने तीन लोगों की हत्या भी कर दी थी। इसके बाद दोस्तों अगली बड़ी खबर, दिल्ली में बचा है मात्र तीन से चार दिन का स्टॉक, कीमतों में आ सकती है जोरदार तेजी। जी हां दोस्तों, किसानों के आंदोलन को दिल्ली के बॉर्डर पर आठ दिन हो चुके हैं। हालांकि किसानों की तरफ से किसी भी तरह की गाड़ियों को नहीं रोका जा रहा है। बावजूद इसके दिल्ली में सब्जियों समेत कई और दूसरी चीजों के दाम बढ़ने लगे हैं, लेकिन कारोबारियों को सबसे ज्यादा डर आलू को लेकर सता रहा है।
एक तो मंडियों में आलू का तीन से चार दिन से ज्यादा स्टॉक नहीं होता है, दूसरा इस वक्त सिर्फ पंजाब से ही आलू के ट्रक दिल्ली में आ रहे हैं, जिसके चलते अगले कुछ दिनों में आलू और ज्यादा महंगा हो सकता है। आलू कारोबार से जुड़े पंजाब के कारोबारी सुखवीर सिंह भट्टी ने बताया कि जब से किसान दिल्ली बॉर्डर पर पहुंचे हैं तो पंजाब से दिल्ली जाने वाले आलू के ट्रकों में कमी आई है। दिल्ली न जाकर ट्रक दूसरे राज्यों में जा रहे हैं। वहीं आलू उत्पादक किसान समिति के महामंत्री आमिर का कहना है कि वेस्ट यूपी में इस वक्त सिर्फ पुराना आलू है, जबकि पंजाब से नया आलू आ रहा है और सर्दियों के इस सीजन में बाजार में नए आलू की डिमांड होती है, इसलिए दिल्ली पूरी तरह से पंजाब के आलूओं पर निर्भर है। इसके बाद दोस्तों अगली बड़ी खबर, अंतर्राष्ट्रीय मंच पर फिर पाकिस्तान की हुई किरकिरी, यूएन में 100 से अधिक देशों ने नहीं किया समर्थन। जी हां दोस्तों, पाकिस्तान की एक बार फिर अंतर्राष्ट्रीय मंच पर किरकिरी हुई है। पहली बार पाकिस्तान के संयुक्त राष्ट्र में पेश होने के लिए किए गए प्रस्ताव पर आधे से अधिक देशों ने मतदान नहीं किया। दरअसल दोस्तों, पाकिस्तान पारस्परिक और सांस्कृतिक संवाद को बढ़ावा देने के लिए प्रस्ताव लेकर आया था, जिसमें बावन मत देने वाले देश अनुपस्थित रहे और इक्यावन देशों ने मतदान नहीं किया। जिन देशों ने पाकिस्तान के प्रस्ताव को लेकर संयुक्त राष्ट्र में मतदान नहीं किया, उनमें से अधिकांश अफ्रीकी देश और छोटे द्वीप देश थे। पाकिस्तान ने फिलीपींस के साथ मिलकर प्रस्ताव पेश किया और इसे नब्बे मतों के साथ पारित किया गया। वहीं दोस्तों, यूएन के मंच पर भारत ने भी अपनी चिंताएं जाहिर की है। विशेषकर करतारपुर साहिब कॉरिडोर को लेकर भारत ने कहा कि इस पर प्रकाश डालने की जरूरत है कि किस तरह पाकिस्तान ने करतारपुर गुरुद्वारे के प्रशासन को एक गैर सिख निकाय को दे दिया। इसमें कहा गया है कि हमने करतारपुर साहिब कॉरिडोर की भावना के खिलाफ बड़े पैमाने पर पाकिस्तानी पक्ष के साथ इसका विरोध किया है, क्योंकि बड़े पैमाने पर सिख समुदाय की धार्मिक भावनाएं भी आहत हुई है। इसके अलावा भारत ने हिंदू धर्म, जैन धर्म और सिख धर्म पर भी चिंता व्यक्त की। इसके बाद दोस्तों अगली बड़ी खबर, किसान आंदोलन के समर्थन में पंजाब के लेखकों और पत्रकार ने लौटाए साहित्य अकादमी अवार्ड। जी हां दोस्तों, कृषि कानूनों के खिलाफ किसानों के प्रदर्शन का शुक्रवार को नौवां दिन है। आंदोलन के चलते दिल्ली बॉर्डर पर नो पॉइंट पर ट्रैफिक बंद कर दिया गया। इसी बीच किसान आंदोलन के समर्थन में अवार्ड वापसी का सिलसिला अब भी जारी है। किसानों के समर्थन में पंजाब के लेखक डॉक्टर मोहनजीत, चिंतक डॉक्टर जसविंदर और पत्रकार स्वराज बीर ने अपने साहित्य अकादमी अवार्ड लौटा दिए। भारतीय साहित्य अकादमी अवार्ड पुरस्कार लौटाने का ऐलान करते हुए डॉक्टर जसविंदर सिंह ने कहा कि अगर कोई लेखक लोगों की आवाज को प्रस्तुत नहीं कर सकता है तो क्या बात है, मैंने पुरस्कार के लिए लिखना शुरू नहीं किया था। केंद्र सरकार को किसानों के साथ निर्दयता से पेश आना और बेबुनियादी मानवाधिकारों का उल्लंघन करते देखना निराशाजनक है। इसके बाद दोस्तों अगली बड़ी खबर, किसानों पर ट्वीट के बाद खाप पंचायतों की कंगना रानावत को खुली चेतावनी, कहा हिम्मत है तो हरियाणा आकर दिखाए। जी हाँ दोस्तों, किसान आंदोलन को लेकर किए गए ट्वीट के बाद बॉलीवुड अभिनेत्री कंगना राणावत की मुश्किलें खत्म होने का नाम नहीं ले रही है। अपने ट्वीट के लिए उन्हें काफी विरोध का सामना करना पड़ रहा है। अब हरियाणा की खाप पंचायतों ने कंगना को खुली चेतावनी दी है और कहा है कि अगर उनमें हिम्मत है तो वो हरियाणा आकर दिखाए। अखिल भारतीय सर्वजातीय पूनिया खाप के राष्ट्रीय प्रवक्ता एवं खाप नेता जितेंद्र छातर ने कहा कि कंगना में हिम्मत है तो हरियाणा आकर दिखाए, उनको अपनी औकात का पता चल जाएगा। खाप नेता जितेंद्र छातर ने कहा कि पूरे देश की खाप पंचायतें कंगना राणावत के शर्मनाक बयान की कड़े शब्दों में निंदा करती है और उनको यह चेतावनी देती है कि यह बयान देने के बाद उनमें अगर हिम्मत है तो हरियाणा व आसपास के राज्यों, पश्चिमी उत्तर प्रदेश, पंजाब, राजस्थान में घुसकर दिखाए, उनको अपनी औकात का पता चल जाएगा। खाप नेता जितेंद्र छातर ने उल्टे कंगना रानौत पर ही कटाक्ष करते हुए कहा कि सौ सौ रुपए में बूढ़ी मां नहीं बल्कि नाचने वाली आ जाती है। इसके बाद दोस्तों अगली बड़ी खबर, प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने कहा अगले कुछ हफ्ते में तैयार हो जाएगी इस महामारी की वैक्सीन, राज्यों से चर्चा के बाद टीके की कीमत पर फैसला। जी हां दोस्तों, प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने गुरुवार को देश में इस महामारी की स्थिति पर चर्चा के लिए विभिन्न राजनीतिक दलों के नेताओं और शीर्ष केंद्रीय मंत्रियों के साथ एक सर्वदलीय बैठक की। बैठक के बाद प्रधानमंत्री मोदी ने कहा कि इस महामारी वैक्सीन के अगले कुछ हफ्ते में तैयार हो जाने की संभावना है। उन्होंने संकेत दिया कि इस महामारी वैक्सीन को पहले बुजुर्गों और इस महामारी के वॉरियर्स को दिया जा सकता है। इसके साथ ही उन्होंने कहा कि दुनिया भर के देश वैक्सीन को लेकर भारत की ओर देख रहे हैं। दोस्तों, सर्वदलीय बैठक के बाद प्रधानमंत्री मोदी ने कहा कि करीब आठ ऐसे संभावित वैक्सीन हैं जो ट्रायल के अलग-अलग चरण में हैं और जिनका उत्पादन भारत में ही होना है। इसके बाद दोस्तों अगली बड़ी खबर, ओबामा, बुश और क्लिंटन कैमरे के सामने लगाएंगे इस महामारी के वैक्सीन, लोगों में बढ़ाना चाहते हैं भरोसा। जी हां दोस्तों, अमेरिकी लोगों में इस महामारी वैक्सीन के प्रति भरोसा बढ़ाने के लिए अब तीन पूर्व राष्ट्रपति सामने आए हैं। अमेरिका के तीन पूर्व राष्ट्रपति Barack Obama, George W Bush और बिल क्लिंटन ने एक साथ इस वैक्सीन को कैमरे के सामने लेने के लिए हामी भर दी है। तीनों का मानना है कि उनके इस कदम से अमेरिका के लोगों में न सिर्फ वैक्सीन के प्रति भरोसा बढ़ेगा बल्कि इस महामारी से लड़ाई के लिए लोगों में हिम्मत भी आएगी। गार्जियन की एक रिपोर्ट के मुताबिक तीनों एक साथ एक टीवी कार्यक्रम में वैक्सीन ले सकते हैं। इसके बाद दोस्तों अब जान लेते हैं पूरी दुनिया और भारत में क्या है इस महामारी की स्थिति। तो सबसे पहले दोस्तों बात कर लेते हैं भारत की। तो दोस्तों भारत की बात की जाए तो भारत में इस वक्त तक इस महामारी के संक्रमितों का आंकड़ा लगभग छियानवे लाख हो गया है, जबकि दोस्तों इस महामारी से मरने वालों की संख्या एक लाख उनचालीस हजार को पार कर गई है। दोस्तों इस महामारी का सबसे ज्यादा असर महाराष्ट्र पर हुआ है, जहां पर अट्ठारह लाख सैंतीस हजार से ज्यादा संक्रमित मरीज अब तक सामने आ चुके हैं।
इसके बाद में दोस्तों कर्नाटका, आंध्र प्रदेश, तमिलनाडु, केरला, दिल्ली, वेस्ट बंगाल, उत्तर प्रदेश, उड़ीसा, राजस्थान, तेलंगाना, छत्तीसगढ़, हरियाणा आदि राज्यों का नाम आता है। इसके बाद दोस्तों बात कर लेते हैं क्या है पूरी दुनिया के हालात। लेकिन उससे पहले मेरी आपसे एक छोटी सी रिक्वेस्ट है, अगर दोस्तों आपको अभी तक हमारी न्यूज़ पसंद आई है तो इसे एक छोटा सा लाइक ज़रूर दे दें, और अगर आपको पसंद नहीं आई है तो बेशक आप डिसलाइक भी कर सकते हैं। लेकिन दोस्तों लाइक और डिसलाइक ज़रूर कीजिए, क्योंकि दोस्तों यही हमारी मेहनत का फल होता है और इसी से पता चलता है कि आपको हमारी वीडियो पसंद आई है या नहीं। तो दोस्तों जल्दी से जान लेते हैं क्या है इस महामारी की स्थिति। तो दोस्तों पूरी दुनिया की बात की जाए तो पूरी दुनिया में इस वक्त तक इस महामारी के संक्रमितों का आंकड़ा छह करोड़ तिरपन लाख को पार कर गया है, जबकि दोस्तों मौतों का आंकड़ा पंद्रह लाख के पार है। इस महामारी का सबसे बड़ा दंश अमेरिका झेल रहा है। अमेरिका में इस महामारी के अब तक एक करोड़ बयालीस लाख से ज्यादा संक्रमित मरीज सामने आ चुके हैं। वहीं दोस्तों दूसरा नंबर भारत का है, जबकि तीसरा नंबर ब्राजील का है। ब्राजील में चौंसठ लाख से ज्यादा संक्रमित मरीज अब तक सामने आ चुके हैं। दोस्तों इन तीनों देशों के बाद में Russia, France, Spain, United Kingdom, Italy, Argentina, Colombia, Mexico, Germany, Poland, Iran आदि देशों का नाम आता है। इसके बाद दोस्तों अगली बड़ी खबर, पाकिस्तान, नेपाल और श्रीलंका से भी कम हुई भारत में न्यूनतम मजदूरी। इस महामारी से खराब है हालात, हुआ बड़ा खुलासा। जी हां दोस्तों, इंटरनेशनल लेबर ऑर्गेनाइजेशन की नई रिपोर्ट में दावा किया गया है कि भारत के मजदूरों पर इस महामारी के और लॉकडाउन के हालातों का बुरा असर पड़ा है। इस रिपोर्ट के मुताबिक असंगठित क्षेत्र के मजदूरों के वेतन में बाईस पॉइंट छह फीसदी की कमी आई है, जबकि संगठित क्षेत्र के नौकरी पेशा लोगों की सैलरी में तीन पॉइंट छह फीसदी तक की कमी दर्ज की गई है। इस दौरान भारत में न्यूनतम मजदूरी नेपाल, पाकिस्तान और श्रीलंका से भी कम हो गई है। भारत के लोगों की खरीदने की क्षमता भी अब बांग्लादेश और सोलोमन आइलैंड जैसे देशों से भी कम आ गई है। दोस्तों द मिंट में छपी एक रिपोर्ट के मुताबिक पूरी दुनिया का न्यूनतम औसत मासिक वेतन नौ हजार सात सौ बीस रुपए है, जबकि भारत में यह सिर्फ चार हजार तीन सौ रुपए प्रति महीना ही बना हुआ है। इस रिपोर्ट के मुताबिक कम वेतन वालों पर इस महामारी लॉकडाउन का ज्यादा प्रभाव पड़ा है, जिसका सीधा सा मतलब यही है कि इससे समाज में असमानता भी बढ़ी है। मनोरंजन, खेल और पर्यटन और हॉस्पिटलिटी जैसे क्षेत्र जो सबसे बुरी तरह से प्रभावित हुए हैं, आमतौर पर अधिक महिलाओं को रोजगार देते हैं। इसके बाद दोस्तों अगली बड़ी खबर, uddhav thackeray के सपोर्ट में आया IMPPA, कहा मुंबई फिल्म इंडस्ट्री का दिल है, कोई भी इसे कहीं नहीं ले जा सकता। जी हां दोस्तों, फिल्म इंडस्ट्री में प्रोड्यूसर संस्थान Indian motion picture producer associate ने महाराष्ट्र के मुख्यमंत्री uddhav thackeray के बयान का समर्थन किया, जिसमें उन्होंने फिल्म इंडस्ट्री के मुंबई में ही रहने की बात कही थी। फिल्म इंडस्ट्री की पुरानी प्रोड्यूसर फेडरेशन भी uddhav thackeray के समर्थन में उतरी है। फेडरेशन ने uddhav thackeray को चिट्ठी भेजकर कहा है कि मुंबई फिल्म इंडस्ट्री का दिल है और किसी भी कीमत पर फिल्म इंडस्ट्री के लोग मुंबई का अपना बेस बदलकर यूपी नहीं जाएंगे। यूपी फिल्म इंडस्ट्री को लेकर जारी सियासी जंग के बीच योगी आदित्यनाथ ने मंगलवार को मुंबई पहुंचकर फिल्मी सितारों से मुलाकात की थी। इस दौरान अक्षय कुमार से लेकर सिंगर कैलाश खेर तक कई हस्तियां सीएम योगी से मिलने पहुंची थी। अपने ड्रीम प्रोजेक्ट के लिए योगी की इस तेजी को देखकर महाराष्ट्र की राजनीति में हलचल तेज हो गई है। योगी के मुंबई दौरे के बाद uddhav thackeray ने बिना नाम लिए कहा था कि कोई यहां से जबरन बिजनेस लेकर नहीं जा सकता। इसके बाद दोस्तों अगली बड़ी खबर, मौसम समाचार। इस बार झेलना होगा सामान्य से ज्यादा सर्दी का सितम, जान लीजिए क्या है वजह। जी हां दोस्तों, उत्तर भारत के ज़्यादातर राज्यों में दिसंबर महीने में लगातार ठंड बढ़ रही है। दिल्ली समेत उत्तर भारत में रिकॉर्ड किए जा रहे सामान्य से कम तापमान को देखते हुए अनुमान लगाया जा रहा है कि लोगों को इस बार पहले से ज़्यादा ठंड झेलनी होगी। मौसम विज्ञान विभाग के मुताबिक देश की राजधानी दिल्ली समेत कई इलाकों में दिसंबर और जनवरी के बीच ठंड सामान्य से ज़्यादा पड़ सकती है। दोस्तों आपकी जानकारी के लिए बता दें कि मौसम विज्ञान विभाग के अनुसार दिसंबर से फरवरी महीने के बीच उत्तर प्रदेश, उत्तरी पश्चिमी भारत और मध्य पूर्व भारत में न्यूनतम तापमान सामान्य से, सामान्य से कम रहेगा। इसके अलावा उत्तर भारत, पूर्वी भारत, उत्तर पूर्व भारत और मध्य भारत में अधिकतम तापमान सामान्य से ज्यादा रह सकता है। इसके बाद दोस्तों अगली बड़ी खबर, gold silver प्राइस टुडे, सस्ता हो गया सोना और चांदी, जान लीजिए क्या है आज के दाम। जी हाँ दोस्तों, लगातार दो दिन की बढ़त के बाद आज एक बार फिर सोने चांदी के दाम में सस्ती आई है। वैश्विक बाजारों में नरमी और डॉलर के मुकाबले रुपए में मजबूती के बाद आज पीली धातु के भाव में गिरावट देखने को मिली है। दोस्तों बात की जाए दिल्ली सर्राफा बाजार की, दोस्तों दिल्ली सर्राफा बाजार में आज सोने का भाव एक सौ छत्तीस रुपए प्रति दस ग्राम कम हो गया है। इसके बाद में नए दाम अड़तालीस हजार आठ सौ तेरह रुपए प्रति दस ग्राम पर आ गए हैं। वहीं दोस्तों दूसरी ओर चांदी की बात की जाए तो चांदी में भी गिरावट दर्ज की गई है। आज चांदी तीन सौ छियालीस रुपए प्रति किलोग्राम सस्ती होकर तिरसठ हजार तीन सौ तियालीस रुपए प्रति किलोग्राम पर आ गई है। वहीं दोस्तों अंतर्राष्ट्रीय स्तर की बात की जाए तो अंतर्राष्ट्रीय स्तर पर सोना अठारह सौ बयालीस डॉलर प्रति औंस जबकि चांदी चौबीस पॉइंट बीस डॉलर प्रति औंस पर रही। इसके बाद दोस्तों अगली बड़ी खबर, पेट्रोल डीजल प्राइस टुडे, जान लीजिए आज क्या भाव हैं पेट्रोल और डीजल के। दोस्तों लगातार बारहवें दिन पेट्रोल डीजल की कीमतों में बढ़ोतरी हुई है। पेट्रोल की कीमतों में सत्रह से बीस पैसे प्रति लीटर जबकि डीजल में इक्कीस पैसे से लेकर चौबीस पैसे तक की बढ़ोतरी दर्ज की गई है। दोस्तों दिल्ली के दामों की बात की जाए तो दिल्ली में एक लीटर पेट्रोल का दाम बयासी रुपये छियासठ पैसे प्रति लीटर पर पहुंच गया है, जबकि दोस्तों डीजल की बात की जाए तो डीजल का दाम तिहत्तर रुपये सात पैसे प्रति लीटर है। इसके बाद दोस्तों अगली बड़ी खबर, पहले टी ट्वेंटी में इंडिया की धमाकेदार जीत, ऑस्ट्रेलिया को ग्यारह रनों से हराया। जी हां दोस्तों, कैनबरा के मोका ओवल में पहले टी ट्वेंटी मुकाबले में टीम इंडिया ने ऑस्ट्रेलिया को ग्यारह रनों से मात दी है। मुकाबले में टॉस जीतकर ऑस्ट्रेलिया ने पहले गेंदबाजी करने का फैसला किया। पहले बल्लेबाजी करते करने उतरी भारतीय टीम ने कंगारुओं को एक सौ रनों का लक्ष्य दिया। जवाब में ऑस्ट्रेलिया की टीम 20 ओवर में 150 रन ही बना सकी और टीम इंडिया ने सीरीज का आगाज जीत के साथ कर दिया। दोस्तों, भारतीय टीम ने 20 ओवर में सात विकेट खोकर एक सौ इकसठ रन बनाए। जवाब में ऑस्ट्रेलिया की टीम 20 ओवर में सात विकेट खोकर 150 रन ही बना सकी। भारत की ओर से टी नटराजन ने शानदार गेंदबाजी करते हुए मैक्सवेल का विकेट झटका। मैक्सवेल महज दो रन बनाकर आउट हो गए। वहीं दोस्तों, चहल ने तीन विकेट चटकाए। वे रविंद्र जडेजा के रिप्लेसमेंट के तौर पर आए थे। रविंद्र जडेजा के सिर में चोट लगने के बाद उनको रिटायर्ड कर दिया गया। इसके बाद दोस्तों अगली बड़ी खबर, बांग्लादेश ने शुरू की रोहिंग्या रिफ्यूजीज के हस्तांतरण की प्रक्रिया। 1500 लोगों के पहले समूह को एक द्वीप पर भेजा। जी हां दोस्तों, बांग्लादेश प्रशासन ने रोहिंग्या शरणार्थियों को लेकर अहम फैसला किया है। इसके तहत शुक्रवार को 1500 से ज्यादा रोहिंग्या शरणार्थियों के पहले समूह को एक दूर दराज के द्वीप पर भेजना शुरू कर दिया है। दोस्तों, आपकी जानकारी के लिए बता दें, मानवाधिकार समूह बार बार इस प्रक्रिया को रोकने की मांग कर चुके हैं। वहीं इस द्वीप पर फिलहाल जो आवास बनाए गए हैं वहां एक लाख लोग रह सकते हैं, जो कि लाखों रोहिंग्या मुसलमानों के हिसाब से बेहद कम संख्या है। इसके बाद दोस्तों अगली बड़ी खबर, हैदराबाद नगर निगम इलेक्शन रिजल्ट 2020, bjp ने ओवैसी के किले में लगाई सेंध, टीआरएस को है बढ़त। जी हां दोस्तों, हैदराबाद नगर निगम चुनाव में पेपर बैलेट खुलते ही बड़ा उलटफेर हो गया। सत्तारूढ़ टीआरएस छियालीस सीटों पर आगे है, जबकि तेरह सीटों पर जीत हासिल कर चुकी है। वहीं असदुद्दीन ओवैसी की पार्टी एआईएमआईएम पंद्रह सीटों पर बढ़त बनाए हुए हैं और 25 सीटों पर वो जीत हासिल कर चुकी है। दोस्तों, दिलचस्प बात यह है कि bjp 40 सीटों पर बढ़त बनाए हुए है, जबकि वो तीन सीटों पर जीत भी हासिल कर चुकी है। इस चुनाव में सबसे खराब प्रदर्शन कांग्रेस का है। कांग्रेस इन सभी इन सभी से पीछे चल रही है। कांग्रेस अभी दो सीटों पर आगे चल रही है और एक सीट पर मात्र उसे जीत मिली है। इसके बाद दोस्तों अगली बड़ी खबर, चार साल में पहली बार एयरटेल ने इस मामले में जियो को पछाड़ा, ट्राई ने जारी किए आंकड़े। जी हां दोस्तों, चार साल में पहली बार एयरटेल ने जियो को मासिक कनेक्शनों के मामले में काफी पीछे छोड़ दिया है। भारतीय दूरसंचार नियामक प्राधिकरण ट्राई द्वारा जारी आंकड़ों में इस बात की पुष्टि हुई है। ट्राई के अनुसार सितंबर में एयरटेल के नए ग्राहकों की संख्या में जियो से अधिक बढ़ोतरी हुई। एयरटेल ने कुल सैंतीस पॉइंट सात लाख नए कनेक्शन जोड़े हैं, वहीं जियो ने चौदह पॉइंट छह लाख और सरकारी टेलीकॉम कंपनी बीएसएनएल ने कुल अठहत्तर हजार चार सौ चौवन नए ग्राहक बनाए हैं। जियो ने अब अपना वाणिज्यिक परिसंचालन शुरू किया था, उस समय एक पॉइंट उनसठ करोड़ नए ग्राहक बनाए थे। तो दोस्तों यह थी आज की तमाम बड़ी खबरें। इसके बाद दोस्तों बारी आती है आज के माइंड क्विज क्वेश्चन की। जी हाँ दोस्तों, एक आसान से सवाल का जवाब देकर आप जीत सकते हैं एक अमेजिंग सरप्राइज गिफ्ट हमारे यूट्यूब चैनल की ओर से। तो दोस्तों आज का सवाल आपकी स्क्रीन पर आ चुका है।
दोस्तों, आपको बताना है हिंदू मान्यताओं के अनुसार बारिश का देवता किसे माना जाता है। जी हाँ दोस्तों, हिंदू धर्म में रेन ऑफ गॉड किसे कहा जाता है, कमेंट बॉक्स में लिख दीजिए। अगर दोस्तों आपका जवाब होता है एकदम सही और आप चुन ले जाते हैं लक्की विजेता के रूप में, तो आपको मिल सकता है एक अमेजिंग सरप्राइज गिफ्ट हमारे यूट्यूब चैनल की ओर से। तो दोस्तों जल्दी से अपना उत्तर कमेंट बॉक्स में लिख दीजिए, वीडियो को लाइक कर लीजिए, चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन भी दबा लीजिए। धन्यवाद। वंदे मातरम, जय हिंद, जय भारत।